हेलो डियर स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब लोग। आपका दो दिन बाद एग्ज़ाम है, तो अभी इसके पहले इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैंने बताया था, तो इस वीडियो लेक्चर में भी कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस देख लेते हैं। तो 176 तक मैंने इसके पहले वाले वीडियो में बताया था, 177 से देख लेते हैं। अभी फर्स्ट यूनिट के ही क्वेश्चन इंपॉर्टेंट हैं, इसके बाद मैं जस्ट सेकेंड यूनिट के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आप लोगों को बता दूंगी। तो यहाँ पे देखते हैं 177 पे देखते हैं, कंठमाला से संबंधित ग्रंथि है। कंठमाला से संबंधित कौन सी ग्रंथि होती है? तो थायराइड ग्रंथि होती है जो हमारे गले में पाई जाती है। तो बा ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए 178 पे देखिए, मुंह से सांस लेने से हानियाँ हैं। मुंह से सांस लेने की हानियाँ क्या होती हैं? हवा से कीटाणु जाना, हवा से क्या होता है, कीटाणु अंदर चले जाते हैं, तो ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए 179 पे देखिए, मलेरिया रोग होता है। मलेरिया रोग किससे होता है? एनाफिलीज मच्छर के काटने से होता है, तो ये ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए 180 पे, तपेदिक रोग मुख्यतः निम्न दो प्रकार का होता है। कौन कौन से प्रकार का होता है? पहला फुसफुसीय, अफुसफुसीय, तो आपका ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं 181 पे, योग शिक्षा से संबंधित उपकरण है। योग शिक्षा से संबंधित खेल सामग्री, खेल सामग्री होता है, जो योगा करते हैं तो खेल में भी आपका योगा ही होता है, तो खेल सामग्री का क्या होता है, योग शिक्षा से संबंधित उपकरण होता है, तो ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं 182 पे देखते हैं, खुजली को फैलाने वाले परजीवी का नाम एकारस ए के बीज क्या होता है, इसके बीज ये हमारा क्या करता है, खुजली फैलाता है, परजीवी होता है, तो आपका ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए 183 पे देखिए, जब हड्डी टूटने के साथ घाव भी होता है तो उसे कहते हैं, क्या कहते हैं, विषम अस्थि भंग। विषम अस्थि अस्थि भंग बोलते हैं, तो बा ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए 184 पे, हड्डी के जोड़ों पर अचानक झटका या जोड़ पड़ने से क्या होता है, मोच आ जाती है, तो मोच आ जाती है, तो बा ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए 185 पे, जोड़ की एक या अधिक हड्डी के हटने को कहते हैं, क्या कहते हैं, हड्डी उतर जाना। एक या एक से अधिक हड्डी के हटने को क्या बोलते हैं, हड्डी उतर जाना। हड्डी का टूटना नहीं होगा, कच्ची टूट नहीं होगी, मोच आना नहीं होगा, हड्डी उतर जाना, द ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा आपका। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए 186 पे, रक्त स्राव इनमें से किसी प्रकार का हो सकता है, तो कौन सा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, कोशिकीय रक्तस्राव, सिरा से रक्तस्राव, धमनीय रक्तस्राव, उपयुक्त सभी। तो इसमें से रक्तस्राव तो कहीं से भी हो सकता है, तो उपयुक्त सभी, द ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा।
नेक्स्ट देखते हैं वन एट्टी सेवन पे, योग शब्द की उत्पत्ति हुई है संस्कृत भाषा के शब्द से, तो कौन से शब्द से? युज से, युज से दिए तो आपका सा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं वन एट्टी एट पे, संतुलित भोजन से अभिप्राय है, संतुलित भोजन से क्या अभिप्राय होता है? तो सा ऑप्शन आपका करेक्ट होगा, स्वांगीण भोजन, तो आपका सा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। वन एट्टी नाइन पे देख लेते हैं, रीढ़ की हड्डी को सीधा रखने एवं ध्यान को एकाग्र करने में सहायक आसन है, तो आपका बा ऑप्शन करेक्ट होगा, पद्मासन जो होता है वो सहायक आसन होता है। नेक्स्ट देखते हैं वन नाइन्टी पे, जलने और झुलसने में क्या होता है? अंतर होता है, जलने और झुलसने में अंतर होता है, तो आपको ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं वन नाइन्टी वन पे, मोच आने पर, मोच आने पर क्या हो जाता है? लिगामेंट्स खिंच जाते हैं, लिगामेंट्स टूट जाते हैं, हड्डी उतर जाती है, या फिर आ एंड बा दोनों, लिगामेंट्स खिंच जाते हैं और लिगामेंट्स टूट जाते हैं, तो और आ एंड बा ऑप्शन दोनों करेक्ट हो जाएगा, तो आपका द ऑप्शन करेक्ट होगा। नेक्स्ट देखते हैं वन नाइन्टी टू पे, चित्त लेटकर दोनों पैरों को धीरे धीरे नब्बे डिग्री तक ऊपर तक उठाने की क्रिया की जाती है, कौन सी क्रिया होती है? सर्वांगासन में होता है, तो आपका ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए वन नाइन्टी थ्री पे, कानों की परीक्षा का सबसे उपयुक्त यंत्र निम्न में से कौन सा है? तो आ ऑप्शन आपका करेक्ट होगा, ऑडियोमीटर। ऑडियोमीटर क्या होता है? कानों की परीक्षा का सबसे उपयुक्त यंत्र होता है। नेक्स्ट देखते हैं वन नाइन्टी फोर पे, उपचार और अनुवर्ती प्रतिक्रियाओं की व्यवस्था के बिना स्वास्थ्य परीक्षण है, क्या होता है स्वास्थ्य परीक्षण? अपूर्ण, तो बा ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। वन नाइन्टी फाइव पे देखिए, दाहक विष होता है, उपयुक्त सभी, एसिड, अमोनिया, कास्टिक सोडा, तो उपयुक्त सभी हो जाएगा। वन नाइन्टी सिक्स पे देखिए, स्वास्थ्य केवल रोग अथवा दुर्बलता की अनुपस्थिति को नहीं बल्कि संपूर्ण शारीरिक, मानसिक तथा सामाजिक खुशहाली की स्थिति को है, को कहते हैं, यह परिभाषा दी है, किसने दी है? तो आपका ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा विश्व स्वास्थ्य संगठन ने, तो आ ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए वन नाइन्टी सेवन पे, पढ़ते समय पुस्तक तथा नेत्र के बीच उचित दूरी कितनी होनी चाहिए? तो आपका सा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, बारह इंच की दूरी होनी चाहिए। वन नाइन्टी एट पे देखिए, मलेरिया का कीट है मच्छर, मच्छर जो होता है मलेरिया का कीट होता है। वन नाइन्टी नाइन पे देखिए, निम्न में से प्रतिविषरोधी तत्व है, कौन सा प्रतिविषरोधी तत्व होता है? टिंचर आयोडीन एवं कर्मकी क्रोम, तो आपका बा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं टू हंड्रेड पे, जीवाणुओं का समूल नाश कहलाता है, क्या कहलाता है? निसंक्रमण एंड गंध निवारण। तो आ एंड बा ऑप्शन दोनों करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं टू जीरो वन पे, एंथ्रैक्स एंड टिटनस के जीवाणु किस प्रकार फैलते हैं? तो बा ऑप्शन करेक्ट होगा, चर्म के संघर्ष संघर्षण द्वारा। चर्म के संघर्षण द्वारा क्या होता है? एंथ्रैक्स एंड टिटनेस के जीवाणु फैलते हैं। नेक्स्ट देखते हैं टू हंड्रेड टेन पे अस्थि तंत्र के भाग हैं। तो खोपड़ी भी होती है, धड़ भी होता है, हाथ भी होता है, पैर भी होता है, तो अस्थि के भाग होते हैं, तो उपयुक्त सभी। ये आपके फर्स्ट यूनिट के 210 क्वेश्चन थे जो इम्पॉर्टेंट थे। इसके बाद सेकंड यूनिट के क्वेश्चन मैं आपको इम्पॉर्टेंट बता दूंगी। फोर यूनिट आपके हैं, तो आपका दो दिन बाद एग्जाम है, तो जब तक एग्जाम है तब तक आपके फोर यूनिट के क्वेश्चन पूरे कंप्लीट करा दूंगी। ओके, थैंक यू स्टूडेंट्स। तो ये आप लोग रीड करते रहिए क्वेश्चंस को।